West Bengal जो ब्रिटिश इंडिया का इकोनॉमिक हब था, वेस्ट बंगाल जिसने साइंस और लिटरेचर में लेजेंड्स प्रोड्यूस किए हैं। आज़ादी के टाइम तक भारत की शान हुआ करता था वेस्ट बंगाल, इंडियन इकोनॉमी की बैकबोन हुआ करता था वेस्ट बंगाल। 1961 तक पूरे एशिया का 50% टेक्सटाइल प्रोड्यूस करता था वेस्ट बंगाल। 1961 तक ही इंडिया का सबसे रिचेस्ट स्टेट था वेस्ट बंगाल, सबसे ज्यादा पर कैपिटल इनकम भी वेस्ट बंगाल में थी। 1961 तक इंडिया का कोई भी स्टेट वेस्ट बंगाल के आसपास नहीं था, भले वो महाराष्ट्र हो या फिर गुजरात। उसके बाद क्या हुआ ये तो सभी को पता है। वेस्ट बंगाल के डाउनफॉल कैसा हुआ इसके बारे में आज मैं बात करने नहीं वाला, इसके बारे में बहुत सारे यूट्यूबर्स ने वीडियो बना लिया है। आज मैं बात करने वाला हूं कि वेस्ट बंगाल रिवाइव कैसे कर सकता है, वेस्ट बंगाल फिर से इंडिया का नंबर वन स्टेट कैसे बन सकता है, फिर से इंडिया की शान कैसे बन सकता है। जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक भेजिए ताकि सब मिलके वेस्ट बंगाल को फिर से नंबर वन स्टेट बनाए। स्मेरा rating, S M E R A rating जो कि डेवलपमेंट पे रेटिंग देता है, उसने ये बोला है कि 2035 तक ईस्ट इंडिया की ग्रोथ की जो चाबी है वो वेस्ट बंगाल के हाथ में ही है। वेस्ट बंगाल ही लीडर बनेगा पूरे ईस्ट इंडिया के ग्रोथ का, भले वो असम, बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा या फिर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हो, सबकी ग्रोथ की चाबी वेस्ट बंगाल के पास ही है। वेस्ट बंगाल ही लीड करेगा इनको। 2035 तक इंडिया की इकोनॉमी होने वाली है 11 ट्रिलियन डॉलर की, उसमें से 3 trillion dollar East India contribute करेगा, यानी कि ऑलमोस्ट वन फोर्थ। और दोस्तों ये तभी पॉसिबल हो सकता है जब वेस्ट बंगाल ग्रो करेगा, वेस्ट बंगाल लीड करेगा। अभी वेस्ट बंगाल नेशनल जीडीपी में 6.6% कंट्रीब्यूट करता है, पर यह माना जा रहा है 2035 तक अगर वेस्ट बंगाल अपने पोटेंशियल से ग्रो हुआ, जो वेस्ट बंगाल में क्षमता है उससे ग्रोथ हुआ वेस्ट बंगाल का, तो वेस्ट बंगाल 15 से 18% कंट्रीब्यूट कर सकता है। तो दोस्तों आइए जानते हो कौन-कौन से सेक्टर्स है जहां पे वेस्ट बंगाल को ग्रो करना चाहिए, जहां पे वेस्ट बंगाल का पोटेंशियल सबसे ज्यादा है। सबसे पहला है एग्रीकल्चर। पूरे वेस्ट बंगाल में 70 लाख किसान परिवार है और ये माना जाता है वेस्ट बंगाल का जो सॉइल है वो इंडिया का one of the most fertile land है, फर्टाइल सॉइल है, जहां पे एग्रीकल्चर बहुत शानदार हो सकती है। वेस्ट बंगाल जो गंगा प्लेन है उसमें सबसे फर्टाइल लैंड है और ये माना जाता है यहाँ का जो सॉइल है वो वाटर रिटेंशन के लिए सबसे बढ़िया है, इसलिए यहाँ पे राइस जैसे क्रॉप्स उगते हैं जिनको पानी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। पर इसके साथ साथ वेस्ट बंगाल को अब क्रॉप रोटेशन में भी फोकस करना पड़ेगा, सिर्फ राइस, मेज, पोटैटो में डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा। इसके अलावा फ्रूट्स, वेजिटेबल, हॉर्टिकल्चर, इन सब में भी वेस्ट बंगाल को फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि वेस्ट बंगाल के पास बहुत बड़ा वरदान है फर्टाइल सॉइल का।
West Bengal के फार्मर्स को क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन करना पड़ेगा, यानी अलग-अलग क्रॉप्स के साथ भी एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा और पूरे वर्ल्ड को एक्सपोर्ट करने के लिए तैयार रहना पड़ेगा। इसके लिए वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट को ये कदम उठाना पड़ेगा कि जितने भी किसान हैं उनके एजुकेशन पे फोकस करना पड़ेगा। एग्रीकल्चर के लिए ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स खोलने पड़ेंगे जहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट जितने भी किसान हैं उनको एग्रीकल्चर से रिलेटेड एजुकेशन देना पड़ेगा और कैसे वो लोग प्रोडक्शन कर सकते हैं, फार्मिंग कर सकते हैं इफेक्टिव वे में, और उसको कैसे ऑल ओवर वर्ल्ड में बेचा जा सकता है, कैसे मार्केट किया जा सकता है। इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट को कोल्ड स्टोरेज और वेयर हाउसेस अच्छे बनाने के लिए इसमें इन्वेस्ट करने के लिए। सेकेंड थिंग, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि अपने जो उगाया है उन्होंने चीज़ उसको एक जगह से दूसरे जगह लेके जाने के लिए कम टाइम और कम फ्यूल खर्चा हो, जिससे कि कीमत कम पड़े। तीसरी चीज़ है फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स। जितने भी डेवलप कंट्रीज है वो यही करते हैं, वो लोग ज़्यादा फार्मिंग नहीं करते हैं, वो लोग डेवलपिंग कंट्रीज से कच्चा माल उठाते हैं, फूड को प्रोसेस करते हैं, पैक करते हैं, उससे अलग-अलग आइटम बनाते हैं और बाकी ऑल ओवर वर्ल्ड में उसको एक्सपोर्ट कर देते हैं। वेस्ट बंगाल को ये करना बहुत ज़रूरी है। अगर वो पोटैटो उगाते हैं वेस्ट बंगाल में तो पोटैटो से और क्या-क्या आइटम बन सकते हैं उसको भी वहाँ पर ही बनाना पड़ेगा। उसके बाद जो फिनिश प्रोडक्ट्स होगा उसको ऑल ओवर इंडिया और ऑल ओवर वर्ल्ड में एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, तभी इस एग्रीकल्चर सेक्टर में असली ग्रोथ मिल पाएगी। किसानों का भी इससे प्रॉफिट मार्जिन बढ़ेगा और किसान भी अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। दूसरा सेक्टर है एमएसएमई यानी कि micro small medium enterprises. West Bengal की वुमेन्स इंडिया में टॉप कर रही है इस समय एमएसएमई में, छोटे-छोटे बिजनेस काफी सारे खोल रही है वेस्ट बंगाल की वुमेन्स। पर दोस्तों इसको और बढ़ावा देने के लिए वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट को एक बेहतर क्रेडिट पॉलिसी लेके आना पड़ेगा, यानी कि लोगों को क्रेडिट और ज़्यादा देना पड़ेगा बहुत कम इंटरेस्ट में, और लोगों की हेल्प भी करनी पड़ेगी कि कैसे वो अपने बिजनेस को ग्रोथ कर सकते हैं। इसके अलावा जो नए-नए टेक्नोलॉजी आ रही है जैसे कि social media marketing, digital marketing, इन सब में भी वेस्ट बंगाल के जितने भी एमएसएमईज है उनको ट्रेन करना पड़ेगा ताकि वो ऑनलाइन अपने प्रोडक्ट्स अच्छे से बेच पाए, क्योंकि अभी तो ऑनलाइन का सारा ज़माना है, ऑनलाइन का सारा ट्रेंड है। वो सोशल मीडिया मार्केटिंग करके, वेबसाइट बना के, डिजिटल मार्केटिंग करके, पेड एड्स लगा के कैसे अपने प्रोडक्ट्स को एक ब्रांड बना के पूरे ऑल ओवर इंडिया में, ऑल ओवर वर्ल्ड में बेच सकते हैं, इस पे खास ध्यान देना पड़ेगा इस समय। इसके अलावा स्किल ट्रेनिंग पे भी खास ध्यान देना पड़ेगा। जैसे कि चाइना में क्या होता है, चाइना में जो एक स्टेट है, एक जोन है, वो खाली एक ही प्रोडक्ट पे काम करता है, एक ही प्रोडक्ट पे फोकस करता है, उसके लिए प्रॉपर पहले एक साल की स्किल ट्रेनिंग दी जाती है। तो वेस्ट बंगाल में भी यही करना पड़ेगा। मान लीजिए एक गांव है, उस गांव के लोग आ, सेम तरीके का आर्ट बनाते हैं या फिर सेम तरीके की साड़ी बनाते हैं, तो उनको वो साड़ी कैसे और बेहतर बनाया जाए, कैसे उनको अच्छे से मार्केट किया जाए, इसका स्किल ट्रेनिंग उनको देना पड़ेगा, जिसके लिए हर एक जोन पे आपको एक ट्रेनिंग सेंटर खोलना पड़ेगा जहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट उनको ट्रेनिंग दी जाए। सिर्फ दोस्तों औरतों आदमियों को हज़ार पंद्रह सौ रुपये हाथ में पकड़ाने से नहीं होगा, उनको बोलना चाहिए भाई आपको हज़ार पंद्रह सौ बीस पच्चीस हज़ार की ट्रेनिंग फ्री में हम लोग दे रहे हैं, आप सीखो, सीख के उसको बिजनेस में कन्वर्ट करो। बाकी आपकी सारी हेल्प करने के लिए वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट का वो जो ट्रेनिंग सेंटर है वो वहाँ पे है। कोई भी दिक्कत हो, कोई भी समस्या हो, वहाँ पे आओ, पूछो। और जो ट्रेनिंग सेंटर में जो लोग काम कर रहे हैं वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के, उनको हम्बल होना पड़ेगा, उनको हेल्पफुल होना पड़ेगा, ताकि कोई भी आए वो निराश होके ना जाए, वो डीमोटिवेट होके ना जाए वहाँ से। तीसरा बड़ा सेक्टर है एंटरप्रेन्योरशिप। वेस्ट बंगाल के लोगों में एक एंटरप्रेन्योरशिप की स्पिरिट पैदा करनी पड़ेगी। सबसे पहले तो हमें रोल मॉडल्स बनाने पड़ेंगे बिजनेस के, कि भाई देखो वेस्ट बंगाल से ये बंदा कितनी बड़ी कंपनी खोल के बैठा हुआ है। जैसे कि बंधन बैंक का एग्जांपल ले लो, वाव मोमोज का एग्जांपल ले लो, हल्दीराम भी बंगाल से स्टार्ट हुआ था। इसके बाद काफ़ी सारी ऐसी कंपनीज है जो वेस्ट बंगाल से स्टार्ट हुई थी। तो उनको रोल मॉडल मान के हमको देखना पड़ेगा, उनको फॉलो करना पड़ेगा और एक एंटरप्रेन्योरशिप का जो जज्बा है वो हमारे फैमिलीज़ में, बंगाली फैमिलीज़ में हमको पैदा करनी पड़ेगी, ताकि एक बाप और माँ अपने बच्चे को बोले कि तू बिजनेस करेगा बड़े होके। इसके लिए मेंटरशिप प्रोग्राम बनाना पड़ेगा, एक नेटवर्क बनाना पड़ेगा, जो कि जो यंग बच्चे हैं, जो यंग लड़के हैं, लड़कियां हैं, उनको मोटिवेट कर पाए, उनको चीज़ें सिखा पाए, उनको हेल्प करा पाए। शार्क टैंक जैसे, जैसे शार्क टैंक में इन्वेस्टर इन्वेस्ट करते हैं, उसी टाइप का इन्वेस्टिंग प्रोग्राम चलाना पड़ेगा पूरे वेस्ट बंगाल में। इसके अलावा अकाउंटिंग की भी नॉलेज देनी पड़ेगी कि अगर बिजनेस बढ़ाना है, बिजनेस चलाना है, तो अकाउंट्स की नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। छोटे-छोटे टर्म्स जानना बहुत ज़रूरी है बिजनेस से रिलेटेड। इसके लिए भी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स चलाने पड़ेंगे। ये स्कूल लेवल से स्टार्ट होना चाहिए, ताकि हमारे जो आने वाली जनरेशन है वो जॉब के पीछे ना भागे, वो जॉब क्रिएटर बने। जैसे कि वेस्ट बंगाल में हर एक गांव में अलग-अलग चीज़ें प्रोड्यूस कर सकता है आदमी। हर एक गांव में आर्टिस्ट है, हर एक गांव में स्कल्पचर है, हर एक गांव में हमारे वीवर्स है। कोई बढ़िया मिठाई बना सकता है, कोई बढ़िया मैकेनिक का काम कर सकता है, कोई, अ, किसी को टूर एंड ट्रैवल में इंटरेस्ट है, कोई अच्छा राइटर है, कोई अच्छा सिंगर है। ऐसे बहुत सारे टैलेंट की कमी नहीं है वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल इंडिया का सबसे टैलेंटेड स्टेट है। सबसे ज़्यादा आर्टिस्ट, सबसे ज़्यादा, अ, क्रिएटिव लोग वेस्ट बंगाल में पैदा होते हैं। तो वेस्ट बंगाल में ये जो क्रिएटिव चीज़ें हैं, इनका बिजनेस बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा डेडिकेटेड इंडस्ट्रियल पार्क्स बनाना बहुत ज़रूरी है, जहाँ पे, अ, बहुत ही कम टैक्स देके, बहुत ही कम इलेक्ट्रिसिटी, बहुत ही कम पानी का बिल, बहुत ही कम टैक्स देके वहाँ पे कोई भी कंपनी खोल पाए, अपनी फैक्ट्री खोल पाए, अपने ऑफिसेज खोल पाए। तो इंडस्ट्रियल पार्क्स बनाना बहुत ज़रूरी है, जो कि चाइना ने किया था।
चौथा है अपने पोर्ट और लॉजिस्टिक को ग्रो करना। वेस्ट बंगाल बहुत ही ब्लेस्ड है कि वेस्ट बंगाल के पास 200 किलोमीटर का कोस्टल लाइन है, जहाँ पे कोलकाता और हाल्दिया जैसे पोर्ट्स है जो कि इतने बड़े हैं, उनकी कैपेसिटी और उनकी टेक्नोलॉजी को ग्रो करना बहुत ज़रूरी है, बढ़ाना बहुत ज़रूरी है, ताकि पूरे जो साउथ एशिया के कार्गो है वो वहाँ से ही ऑपरेट हो। इसके अलावा और भी कई सारे नए नए पोर्ट्स बनाना ज़रूरी है जिनके साथ railway connectivity, road connectivity, airport connectivity देना बहुत ज़रूरी है, ताकि पूरे ईस्टर्न इंडिया का जितना भी एक्सपोर्ट है वो वेस्ट बंगाल से होके ही पूरे साउथ ईस्ट एशिया में जाए। ईस्टर्न एशिया में कितने बड़े-बड़े देश है, थाईलैंड है, मलेशिया है, जापान है, कोरिया है, उनके साथ ट्रेड करना पड़ेगा हमें इन्हीं पोर्ट्स के थ्रू। तो इन पोर्ट्स को ग्रो करना और नए-नए पोर्ट्स बनाना, बड़े-बड़े पोर्ट्स बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पोर्ट्स में वेयर हाउसेस, कोल्ड स्टोरेज, इन सब की प्रॉपर फैसिलिटीज़ देना बहुत ज़रूरी है। पांचवा सेक्टर जो कि बहुत अनएक्सप्लोर्ड है वेस्ट बंगाल में, वो है टूरिज्म सेक्टर। टूरिज्म सेक्टर से पूरे के पूरे देश चल रहे हैं, पूरे के पूरे देश डेवलप्ड हो गया है और वेस्ट बंगाल में तो टूरिज्म की कोई कमी नहीं है दोस्तों। जहाँ नॉर्थ बंगाल में दार्जिलिंग पड़ता है, दोआर्स पड़ता है, कालिम्पोंग हो गया, सिलीगुड़ी हो गया, ये तो मतलब बहुत ही शानदार है। पूरा इंडिया पागलों की तरह आएगा अगर इसका डेवलपमेंट किया जाए, इस पे इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा किया जाए, टूरिज्म की फैसिलिटीज़ अच्छी दी जाए, पूरा इंडिया पागल हो जाएगा। और यहाँ से ही जो हमारे नॉर्थ ईस्ट इंडिया यहाँ से ही कनेक्ट होता है सिक्किम के थ्रू। तो सोचिए नॉर्थ बंगाल घूमने के बाद नॉर्थ ईस्ट जाइए, असम जाइए, सिक्किम जाइए, वेस्ट बंगाल टूरिज्म का हब बन सकता है। नीचे आ जाएंगे तो बहुत बड़ा बीच का हम लोग पूरा बना सकते हैं। दीघा, मंदारमनी तो है ही, इसके अलावा और भी कई सारे बीचेस को हम लोग खोल सकते हैं। वहाँ पे सुंदरबंस है दोस्तों, सुंदरबंस को अच्छी तरीके से डेवलप किया जाए टूरिज्म सेक्टर के लिए तो इंडिया का सबसे बड़ा टूर, टूरिस्ट प्लेस बन सकता है। मैं खुद होके आया हूँ वहाँ पे, क्या जगह है, बहुत ही शानदार जगह है सुंदरबंस। इसके अलावा हेरिटेज की बात करें तो कोलकाता से बड़ा हेरिटेज सिटी और क्या ही हो सकता है। इसके अलावा मुर्शिदाबाद, बांकुरा जैसे कई सारे जगह है वेस्ट बंगाल में। सिर्फ, सिर्फ टूरिज्म से, सिर्फ टूरिज्म से वेस्ट, वेस्ट बंगाल बहुत ज़्यादा ग्रो हो सकता है दोस्तों। छठा जो सेक्टर है वो इंडस्ट्री और सर्विसेज सेक्टर है। हम सबको पता है कि वेस्ट बंगाल में वर्क फोर्स की कोई कमी नहीं है, तो इंडस्ट्रीज़ पे हमें फोकस करना पड़ेगा, जैसे कि लेदर इंडस्ट्री हो गया, टेक्सटाइल इंडस्ट्री हो गया, जेम्स एंड ज्वेलरी इंडस्ट्री हो गया। इसके अलावा जो मैंने फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री की बात की थी ये हो गया। अगर, अगर इन इंडस्ट्रीज़ में बहुत बड़ा काम होता है तो बहुत ज़्यादा वर्क फोर्स को जॉब मिलेगी, बहुत सारा वर्क फोर्स यहाँ पे काम कर सकता है एक बेहतर ट्रेनिंग देने के बाद। इसके अलावा आईटी सेक्टर, वेस्ट बंगाल का आईटी बूम आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इंडिया में वन ऑफ द सबसे ज़्यादा इंजीनियर्स वेस्ट बंगाल में पैदा होते हैं। आईआईटी खड़गपुर भी वेस्ट बंगाल में है।
दोस्तों, अगर आईटी इंडस्ट्री वेस्ट बंगाल में आया और बूम किया तो वेस्ट बंगाल में सबसे ज़्यादा बेस्ट इंजीनियर्स पैदा होते हैं। दोस्तों सोचिए कितना ग्रोथ होगा वेस्ट बंगाल में। इसके अलावा artificial intelligence, machine learning, data science, इन सब में वेस्ट बंगाल को कदम उठाना पड़ेगा, इन सब का हब बनना पड़ेगा वेस्ट बंगाल को पूरे इंडिया में, जिसके लिए new town, Salt Lake sector 5, इन सबको बहुत ज़्यादा ग्रोथ करने की ज़रूरत है। इसके अलावा हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री, हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री ऐसी है जो वेस्ट बंगाल की पहचान है दोस्तों। हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में वेस्ट बंगाल से बेहतर पूरे इंडिया में कोई नहीं है। जो भी आता है, मतलब वेस्ट बंगाल का खाना, वेस्ट बंगाल के होटल्स, वेस्ट बंगाल के रेस्टोरेंट्स इंडिया में टॉप पे आते हैं। अगर इस पे काम किया गया तो वेस्ट बंगाल को कोई नहीं रोक सकता। 2035 तक इंडिया का, इंडिया के टॉप 5 बेस्ट स्टेट्स में वेस्ट बंगाल आ सकता है। और दोस्तों वेस्ट बंगाल अपने साथ साथ पूरे ईस्ट इंडिया को ग्रोथ के रोड पे लेके जा सकता है, चाहे वो बिहार हो, चाहे वो झारखंड हो, उड़ीसा हो, नॉर्थ ईस्ट हो, असम हो, सिक्किम हो, पूरे ईस्ट इंडिया को अपने साथ में लेके जा सकता है वेस्ट बंगाल ग्रोथ की राह पे। तो ये मेरा ओपिनियन था। आपको क्या लगता है कैसे वेस्ट बंगाल ग्रो होगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। और ऐसे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमको। जय हिंद, जय बांग्ला।